Hello children, how are you? I hope you all are good. जैसा कि आपको पता है, हमारा लेसन नंबर एट माँ का एक कहानी कविता पढ़ी जा रही है, जिसके रचयिता मैथिली शरण गुप्त जी हैं, जिन्हें राष्ट्र कवि के नाम से जानते हैं हम। उनकी लिखी कविता माँ एक का एक कहानी राजकुमार सिद्धार्थ, उनके पुत्र राहुल और उनकी माँ यशोधरा से जुड़ी हुई है। प्रीवियस वीडियो के ज़रिए आपने जाना है कि राजकुमार सिद्धार्थ के पुत्र राहुल अपनी माँ यशोधरा से एक कहानी सुनाने का आग्रह करता है, जिसमें माँ यशोधरा अपने पुत्र राहुल को उन, उसके पिता सिद्धार्थ की कहानी सुनाना शुरू करती है, जिसमें आपने जाना कि वो एक बगीचे में प्रातःकाल भ्रमण कर रहे थे और उस समय का मौसम कैसा था और फिर क्या आगे कहानी बढ़ी। हंस एक घायल होकर उनके पैरों के पास आकर गिरा और कहानी करुणा भरी हो गई। अब आगे जानते हैं इस संवाद शैली में लिखी इस कविता में गौतम बुद्ध के बचपन की एक घटना जो है ये, उसमें आगे कौन सी घटना घटित होती है। चौंक उन्होंने उसे उठाया, नया जन्म सा उसने पाया, इतने में आंखें टकाया, लक्ष्य सिद्ध का मानी, लक्ष्य सिद्धि का मानी, कोमल कठिन कहानी। जैसे वह पक्षी सिद्धार्थ के कदमों में आकर गिरता है तो राजकुमार सिद्धार्थ उसे उठा लेते हैं और उस समय ऐसा लगता है कि उस पक्षी ने नया जन्म सा पा लिया हो और शिकारी इतने में आ जाता है। लक्ष्य सिद्ध का मानी राजकुमार सिद्धार्थ से कहने लगता है कि ये लक्ष्य मेरा है, मैंने इसे भेदा है इस पक्षी को, इसलिए ये मेरा है। कोमल कठिन कहानी। अब कहानी क्या हुई, कोमल भी हो गई है, यानी राजकुमार सिद्धार्थ उस पक्षी पर दया कर रहे हैं और आकेटक मतलब उस पक्षी का शिकार करने वाला शिकारी उसको मांग रहा है। कहानी कठिन भी हो चुकी है। मांगा उसने आहत पक्षी, तेरे तात किंतु थे रक्षी, तब उसने जो था खगभक्षी, हट करने की ठानी, हट करने की ठानी, अब बढ़ चली कहानी।
मांगा उसने आहत पक्षी, तुम्हारे पिता से उसने आहत, आहत का मतलब घायल पक्षी को मांगा उसने। कौन? वो आखेटक, वो शिकारी। तेरे तात किंतु थे रक्षी, लेकिन तुम्हारे पिताजी उसकी रक्षा करने वाले थे। तब उसने जो था खग भक्षी, खग मीन्स पक्षी, भक्षी मीन्स खाने वाला, पक्षियों को खाने वाला, जो पक्षियों को खाने वाला वो आखेटक था, हट करने की ठानी। अब हट करने लगा, जिद करने लगा कि मेरा शिकार मुझे वापस दो, और तुम्हारे पिता कहते थे इसकी मैंने रक्षा की है। अब बढ़ चली कहानी, अब कहानी और आगे बढ़ चली। हुआ विवाद सदैव निर्दय में, उभय आग्रही थे स्वविषय में। गई बात तब न्यायालय में, सुनी सभी ने जानी, सुनी सभी ने जानी, व्यापक हुई कहानी। हुआ विवाद, झगड़ा होने लगा सदैव निर्दय में। किसमें झगड़ा होने लगा? दयावान में और निर्दयी में। यानी तुम्हारे पिता ने उसी की रक्षा की थी तो ये दयावान थे, और वो आखेटक ने उसका शिकार किया था तो वो निर्दयी था। दोनों पक्षों में झगड़ा होने लगा। उभय आग्रही थे वो स्विषय में, उभय मीन्स दोनों, दोनों आग्रही थे अपने अपने विषय में, अपने अपनी बातों को रखने की आग्रह कर रहे थे। गई बात तब न्यायालय में। जब बात इतनी बढ़ गई तो सबने समझाया कि आपस में विवाद मत करो, झगड़ा मत करो, बात न्यायालय में लेकर चलो और वहाँ सब समझेंगे, सुनेंगे किसकी बात सही है। सुनी सभी ने जानी, सबने उन दोनों पक्षों की बात सुनी। अब व्यापक हो गई कहानी, बहुत बड़ी कहानी बढ़ चल रही है। इतने में माँ यशोधरा कहती है, राहुल तू निर्णय कर इसका, न्याय पक्ष लेता है किसका, कह दे निर्भय जय हो जिसका, सुन लूं तेरी बानी। माँ मेरी क्या बानी, मैं सुन रहा कहानी। जब माँ यशोधरा कहती है, हे राहुल, कहानी जो मैं सुना रही हूँ उसमें तू ही निर्णय करके बताओ कि न्याय पक्ष किसका होना चाहिए। निर्भय होकर कहो, ये मत सोचो कि एक पक्ष तुम्हारे पिता का है, दूसरा पक्ष उस शिकारी का है। तुम निर्भय होकर कहो, बिना डर के कहो, जय किसका होना चाहिए, किसकी विजय होनी चाहिए, यानी न्याय किसके पक्ष में होना चाहिए। सुन लो तेरी बानी, मैं तुम्हारी वाणी सुनना चाहती हूँ, तुम्हारे विचार जानना चाहती हूँ। इतने में राहुल बहुत ही चालाकी से जवाब देता है, माँ मेरी क्या बानी, माँ मैं क्या कहूँ, मैं तो सिर्फ कहानी सुन रहा हूँ, मैं सुन रहा कहानी, मैं तो सिर्फ कहानी सुन रहा हूँ। फिर माँ यशोधरा राहुल से कहती है, कोई निरपराध को मारे तो क्यों ना, तो क्यों अन्य ना उसे उबारे, रक्षक पर भक्षक को वारे, न्याय दया का दानी, न्याय दया का दानी, तूने सुनी कहानी।
माँ यशोधरा कहती है राहुल से, राहुल कोई निरपराध को मारे, अपराधी जिसने अपराध किया हो, निरपराधी जिसने कोई अपराध ना किया हो, वो पक्षी हंस, वो किसने, उसने किसका क्या बिगाड़ा था, लेकिन किसी ने उसने बेरहमी से उसको मारा, तो क्यों ना अन्य उसे उबारे, तो कोई दूसरा उसको क्यों ना बचाए। एक मार सकता है उस निरपराध को, तो कोई बचा भी तो सकता है। रक्षक पर भक्षक को वारे, सभी का कहना है रक्षा करने वाला बड़ा होता है, मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है। न्याय दया का दानी, और न्याय इसलिए रक्षक के पक्ष में गया। न्याय दया का दानी, इसलिए रक्षा करने वाले के पक्ष में न्याय हुआ। तूने सुनी कहानी, अब तुम्हें समझ में आया न्याय किसके पक्ष में गया? तो राहुल को समझ में आ गया कि न्यायालय में जब बात गई थी तो न्याय उसके पिताजी के पक्ष में हुआ, यानी सबने ये माना मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है, तो उस घायल पक्षी को तुम्हारे पिताजी के पक्ष में दिया गया।